स्वागत है अब सबका मैं विवेक बिंद्रा इंटनाशनल मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट, CEO कोच आंतरपनियोर्स के लिए मैं कहीं वीडियो लगातार बना रहा हूँ मेरे लीडर्शिप फ़नल प्रोग्राम में अंतरपनियोर्स आते हैं, मुझसे चर्चा करते हैं कि कॉम्पेटिशन बढ़ता जा रहा है, चाइना वाला वीडियो मेरा वाइरल हो गया, लोगों ने मुझसे कॉमेंट में पूछा कि चाइना के खिलाफ हमारी लोग क्या करें, लो कॉस्ट कॉम्पेटिटर आ गया है मार्केट के अंदर, सस्ता समान लेकर के बहुत लोग आ गया हमें डिसकाउंट देना पड़ता है, आज का वीडियो है, डिसकाउंट दिये बिना बिजनस को मल्टिप्लाइ कैसे करें, निश्चिंत रहें, अगले 5 स्टेप्स के बिल्कुल चिंता ना करें, बड़ा बिजनस, मल्टिप्लाइड बिजनस, बड़े अकाउंट और कस्टमर्स अक्वायर करने के तरीके शेर करूँगा, कि लार्ज अकाउंट अफ कस्टमर्स को अक्वायर कैसे किया जाए, मेरे पिछले वर्क्शॉप में ध्याद ध्यान दीजेगा, बिजनेस बढ़ाने के लिए डिसकाउंट दिना इस नौट दिना उता, सूपरफिशल, उपर उपर हवा हवा में, बाहर बाहर काम करना, दीरे दीरे मैंने वीडियो में इन सेलुशन पर डालने वाला हूँ, मैं डीटेल में आपको बहुत नीचे यह लेके जाओंगा कि कैसे कस्टमर की उस नब्स को पकड़ा जाए जिससे कस्टमर का आपके साथ काम करना मजबूरी और जरूरी हो जाए तो पांच स्टेप्स है और पहला स्टेप है आइडेंटिफाइड क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर अफिर कस्टमर ध्यान दीजेगा उसके धंदे के अंदर मनी मेकिंग मॉडल क्या है आपका जो कस्टमर है वो पैसा कमाता कहां से उसकी कमाई कहां से हो रही है आपका जो कस्टमर है वो सब चीजों से पैसा नहीं कमाता धूंडिए उसके व्यापार के अंदर आपको डीटेल में जाना पड़ेगा माल बेच तो वो तो roadside vendor भी आके अखबार बेचता है नारियल की गरी बेचता है पानी की बोतल सड़क पे गली में लोग बेचता है वो आपका काम नहीं है ठेले वाले का काम नहीं है आपका माल बेचना ट्रांजाक्शनल नहीं काम करना है धूंड़िये कि आपका customer का business कैसा है अंदर स उसके business के अंदर थोड़ा गुषने का प्रयास करिए become a trusted partner of your customer by entering into his business and identify कि आपका customer पैसा क्या करने से कमा सकता है कई बार लोगों को लगता है कि वो अपने customer का business जानते है मैं शमा चाहता हूं नहीं जानते है पिचानवे percent clients के साथ जब मैं business consulting करता हूं customer लाते है मेरे साथ मे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं उनके customer के business को यकीन मानिये कुछ sales के लोगों को पता है लेकिन वो भी बहुत superficial उपर उपर discount की देने की कोशिश करते हैं scheme पकड़ाने की कोशिश करते हैं उनको उधारी देने की कोशिश करते हैं हैं दीजेगा इसके बाद second point identify the critical success factor of your customer's customer यह थोड़ा सा different है काफी लोग जो है ना customer को product के benefit बताने में लगे मेरे product में ऐसा मेरे product में ऐसा मेरा product बड़ा संदर मेरे product में बहुत benefit है मेरा product बड़ा कमाल है यह केवल एक level की sales होती है B2C में चलेगी B2B में और बड़े business में नहीं चलेगा product का benefit नहीं दीए first point customer का critical success factor फ आपका customer जिसको अपना माल बेच रहा है न वो कैसे पैसे कमाता है तो यह आपको एक success chain बनानी पड़ेगी इसको बोलते है success consulting practice one more time come on success consulting practice आपको you don't act like a salesman you act like a consultant और जब आप consultant बनते तो आप consult करते हैं सामने वाले के साथ में कि आपका customer किस चीछ से सफल होता है पहले तो वो ढूंड़ो फिर आपके customer का customer किस चीछ से सफल होता है वो ढूंड़ो अगर आप अपने customer के customer दोनों को सफल बनाने में काम्याब हो गए अपनी services के माध्यम से तो यह जो आपका direct customer यह आपको कभी छोड़ेगा नहीं उसका आपके साथ काम करना मजबूरी जरूरी दोनों हो जाएगा वापस बता रहा हूं यह जो मैं आपको formula दे रहा हूं यकीन मानिये यह million dollar content है global best universities American or European universities जो content पढ़ा रही है वो content आज मैं अप आतार प्रयास कर रहा हूं appreciate करिए कि यह बड़ा काम आएगा आपको आप सफल तब नहीं होंगे जब आपको customer खली खुश होगा आप सफल तब होंगे जब आपने customer के customer तक की requirement को अपने customer की requirement के साथ match करके contribution में बड़ा value success का create करें इसको बोलते है success consulting practice so you act like a consultant माल बेचना पै तीसरा step identify the critical success factor of your customers competitor also बाहर बाहर के business expansion के तरीके से आपको बाहर निकाल रहा हूं पहला भी ज़रूरी है दूसरा भी और तीसरा भी customer को समझना customer के customer को समझना customer के competitor को बहुत डीटेल में उसकी profile में इंटर करना आपकी customer के जो top competitors हैं उनके business में भी प्रवेश करने का प्रयास क आपका customer का competitor कैसे काम कर रहा है और जो top competitor है आपके customer का वो किन policies के करने सफल हो रहा है वो क्या करने से सफल हुआ है तो customer के competitor का business model भी आपको पहचानना पड़ेगा और उसको भी अपनी solution के अंदर जो आपना product design करके बेचने का प्रयास करेंगे जो solution design करके बेचने का प्रयास steps में common बात है कि आपको तीनों के money making model को पहचानना होगा मैं आपको क्योंकि वीडियो ना जादा लंबा में बना नहीं पाता बड़ा helpless महसूस करता हूँ जादा detail में आपको आना है तो leadership की ये जो 6 महीने का अमारा program इस समय बहुत सफल हो गया है हर बार हर batch overbook हो रहा है आपको e-learning platform देते हैं जहां private assignment वीडियो आपके साथ शेर करते हैं साथ में हम आपको assignment coach भी देते हैं 6 महीने का hand holding support जितनी उम्मीद करी थी यह उससे बहुत दला सफल हो गया है अच्छा ये पहले 3 step complete हो गए ना आपके अब 4 step ध्यान दीजेगा अब आपको focus price, discount, scheme, overdraft and credit इ कैसे बढ़ेगा आपके customer की जीवन में inventory, turnover की speed कैसे बढ़ा सकते हैं आप, उसका gross margin, cash flow कैसे increase कर सकते हैं, क्या आप उसकी brand equity बढ़ाने में कोई try मार सकते हैं, क्या आप उसका नया customer acquisition या existing customer के retention की बाद कर सकते हैं, focus उसको discount देने की बजाए, उसकी profitability, liquidity, growth, productivity, brand equity, velocity वो तरीके ढूंडिये, जिनसे उसके business में turnover बढ़ जाए, उसके business में ज़्यादा बड़ी profitability आ जाए, थोड़ा उसकी नजर से देखिए, फिर business plan बनाईए, फिर product बेचने की कोशिश करिए, अगर आप ऐसा, सारे corporate यही करते हैं, मैं आपको share करना है, फिर सारे बड़े corporate यह करते हैं, पर 54 लाल व्यापारी जो है, वो फिर discount दे के, फट से business करने की कोशिश करें, कमजोर salesman भी यही गलती करता है, weak marketing की team भी यही काम करती है, यह trade discount, यह overdraft, यह credit period दे देना, यह माल सस्ता करके बेच देना, यह सारे कमजोर उपाएं हैं, अगर detail में समाजना चाहते हैं, तो एक कहीं case studies बना रहा हूँ, दूसरा तरीका ही है, आप मेरे कुछ iconic, powerful इस leadership program में आई है, जहां पर आपका life बदलने की guarantee में लेता हूँ, जहां मैं देखता हूँ कि आपका business हम पूरी तरह बदल सकते हैं, अगर आप आखर के हमारे को join करते हैं, और मेरा final और पांचवा point है, customer centric organization, one more time, come on, customer centric organization, in success consulting practice के अंदर, आप पूरी organization को थोड़ा सा restructure करिये, उनके mindset और skill set के अंदर, कि कैसे आप customer centric बन सके, customer centric organization बनाने करता है, customers critical success factor should be the foundation of your corporate strategy, customers critical success factor should be the foundation of your corporate strategy, इसका रहता है, आपका हर department को clarity होना चाहिए, कि आपके सबसे बड़े customer को contribute करने के लिए, उन department का role क्या है, one more time, आपके departments की role clarity और goal clarity इस पर निरवर करनी चाहिए, कि आपके सबसे बड़े customers हैं, हर department उनको सफल बनाने के लिए क्या कर रहा है, boardroom में जाईए, meeting करिए, सारे departments क को इकठा करिए, सारे अपने managers को बठाइए, उन से पूछिए, how is your department adding value to the customer's critical success factor, उन से पूछिए, कि आपका department मेरे सबसे बड़े customer के लिए, क्या कर रहा है और क्या अच्छा कर सकता है, यानि कि मेरा customer जिस चीज से सफल होता है, उसका critical success factor को contribute करने के लिए, आपका department अभी क्या कर रहा है, आगे और क्या कर सकता है, क्या परिवर्तन ला सकता है, तो आपकी team के अंदर brainstorming होगा, वो लोग बैठके आपस में थोड़ा चर्चा करेंगे, और हो सकता है, उसी समय कुछ game changing ideas आ जाएं, जिससे आपका ये केवल sales का काम नहीं है, माल बेचना, ये केवल company क ये owner का, ये sales की team, marketing की team का काम नहीं है, माल बेचना, ये पूरी organization को customer centric strategies build करनी ज़रोरी है, आपकी corporate strategy का foundation इसी पर निरबार करना चाहिए, कि customer के critical success factor को contribute करने के लिए हर department को role clarity और goal clarity साफ होनी आवश्यक है, इस subject में मैं दो वीडियो अभी और बनाऊँगा, जिसमें मैं अगर आप कहीं विदेश में रहते हैं, या देश में बहुत ही छोटे आंतरपनियोर हैं और आप afford नहीं कर पा रहें मेरा program अटेंड करने के लिए, तो ऐसे कुछ templates में आने वाले समय में और दोंगा, of course, मेरी technology की team ने आपके लिए scheme निकाली है, कि आप credit card के थू भी इस 6 म 6 महीने का hand holding support e-learning platform पे देते हैं, जिससे आप और सफल हो सके हैं, अचा, sales और marketing की team को business thinker और business acumen कैसे develop करना है, इसके ओपर मैं शीगरी एक video डालने वाला हूँ, मेरा यहां लक्ष एक ही है, कि चाहे देश में Chinese माल आ जाए, या बहुत सस्ता माल आ जाए, आप premium price पे भी steps follow करते हैं, तो चाहे चाइना का सस्ता माल आ जाए, या कोई और competitor सस्ता माल लेके आए, अगर आप value जादा create कर पाएंगे, तो आप price जादा charge कर पाएंगे, अगर आप value जादा create कर गए अपने customer की जीवन में, तो price जादा charge कर पाएंगे, खाली discount के superficial level को छोड़के, उसके धंदे के detail में घुच जाएंगे, जहां से आपको value जादा create करने की संभावना मिलेगी, जिसको बोलते हैं, success consulting practice, आप उसको सफल बनाने की practice पे जादा ध्यान दे, ये मत सोचिए कि मेरा माल जादा कैसे बिके, ये सोचिए कि उसको सफल बनाने में, अपने माल बेचने की त मजगे तो, मेरा लक्ष है, छोटे-छोटे गाओं के घरीब का बच्चा, जो Harvard, Stanford और Oxford नहीं जा पा रहा है, या किसी करन्ट से आया है मेहमदाबाद भी नहीं जा सका, पर वो चाहता है कि मैं top class business knowledge इसी गाओं में रहते-रहते ले लूँ, तो इसलिए मैंने इस प्रकार के वीडियो बनाये हैं, जा मैं top quality content free में देने का प्रयास कर रहा हूँ, ताकि अपने देश को आगे चलके कुछ और शक्तिशाली entrepreneurs दिये जा सकें, यदि आपके आसपास कोई entrepreneur है, वे अपारी है, उसको ये वीडियो जरूर शेयर करिए, यकीन मानिये, ये उसकी बहुत-बड पूछन पूछना चाहता हूँ, मेरा पहला प्रश्न है, इन पांच steps में से कौन सा step आपको सबसे जादा पसंद आया, और मेरा दूसरा प्रश्न है, इन पांच steps में से कौन से step पे आप detailed video देखना चाहेंगे, इस video में थोड़ा technical content है, तो मैंने video भी थोड़ा धीमे धीमे बनाया है, ताकि आपको और असानी से digest हो सके और समझा सके, आपके हरी comment को मैं बहुत ध्यान से पढ़ने वाला हूँ, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,